नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका बेवीज वर्ल इंडिया में और आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूं दो तरह के DIY ओयल सर्दियों के मौसल में बच्चों का मसाज करने के लिए इस ओयल से बच्चे की डेली मालिश करने से सर्दी से भी बच पहला ओयल जो है वो है सरसो के तेल में बनाएंगे हम सरसो के तेल को गरम करेंगे और उसमें हम आड़ करेंगे दो तीन कलिया लहसन की उसे छील के बारिक टुकडों में काट लेंगे और थोड़ा मेथी का दाना लेंगे और थोड़ा अजवाइन लेंगे इन सब को डूव अगर आप चाहें तो लेसन को किप भी कर सकते हैं, लेकिन अगर बच्चे को सरदी लगई है, तो बागी अजवाइन और मेथी डाल के इस ऑईल को बना ले और जो दूसरा ऑईल हम बनाएंगे उसके लिए लेंगे बादाम का तेल बहुत सारी लोग अपने बच्छों को सर्सो का तेल नहीं लगाते हैं या नहीं लगाना चाहते हैं तो उस कंडिशन में आप बादाम का तेल इल अगर बादाम की तैल का तासीर गरम भी तासीर होती है तो यह बहुत ही एक्टिव होता है को बादाम की लिए और ये स्किन को भी बहुत अच्छे से निश्च करता है तो प्यॉर बादाम का तेल नहीं लें अगर आपको आपको प्योर एक्स्टा वर्जिन आल्मेंड और उसमें आप अजवाइन लेसन और मेथी को डाल के इसको पका ले और इसका तेल बना ले अगर आप चाहें तो यहां पर भी लेसन को स्किप कर सकते हैं तो यह दो तरह के ओल हो गए दोस्तों और इसे आपको हरूस बनाने की जरूद नहीं है एक पर बनाके आप 10 दिन तक सकते हैं बिल्कुल किसी बॉटल में भरके रख लें या फिर कोई माइक्रोवेव सेफ कफ है तो उसमें आप रख सकते हैं उससे होगा क्या कि जब भी आपको मसाज करना होगा बस 18 सेकेंड के लिए इसको माइक्रोवेव में रिहीत कर लिए और बच्चे की मालिश कर दें पूरी सर्दी के मौसम में मैं बच्चों की मालिश इसी तेल से करती हूँ अगर कभी ये तेल नहीं बना हुआ रहा तो अलग बात है तो डेली उसके लिए जो मैं ऑईल बनाती हूँ उसमें डेफिनिटली लेसन नहीं डालती हूँ लेकिन अगर मुझे लगता है कि अच्छे से कवर कर दें अच्छे से स्वेटर पहना दें और सॉक्स पहनाना बिल्कुल ना भूलें तो यह रिखिए दोस्तों जैसे ही तेल थोड़ा गरम हुआ सबसे पहले उसमें मैंने मेथी डाला उसकी कुछ 30-40 सेकंड के बाद अजवाईन और उसके आधी मिनिट के यह रिखिए पर 30-40 सेकंड के बाद मैंने यह रिखिए अब लेहसन को बिल्कुल ब्राउन होने तक पका लेना और इसको फिर ठंडा होने दिजियो और फिर किसी चैनने से चान के इसको एक बॉतल में रख लें चैनने से चानने के लिए इसलिए बोल रही हूं ताकि इसमे बाद फिर बच्चे की गुन-गुनी तेल से मसाज करें तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज से लाइक और शेयर जरूर करेगा और सब्सक्राइब करेगा हमारे चैनल को ताकि आप हमारे आने वाले सभी वीडियो के मेंश काई